राधे राधे, जय श्री कृष्णा। और आज हम पढ़ेंगे श्रीमद् भगवत गीता जी का अध्याय तेरहवा। श्री कृष्ण बोले, हे कौन्तेय, यह शरीर क्षेत्र कहलाता है। इसके जानने वाले को क्षेत्रज्ञ कहते हैं। इस संपूर्ण क्षेत्र में क्षेत्रज्ञ मुझे ही जान। क्षेत्र और क्षेत्रज का जो ज्ञान है, मेरे मत से वही ज्ञान है। यज्ञ क्षेत्र कैसे रूप का है, उसमें कौन कौन विकार होते हैं, उसकी उत्पत्ति किस प्रकार से हुई है तथा क्षेत्रज्ञ का क्या प्रभाव है, इत्यादि बातों को संक्षेप में कहता हूँ, ध्यानपूर्वक सुनो। अनेक ऋषियों ने अनेक प्रकार के छंदों में इसको बताया है। वेदों ने भी अलग अलग वर्णन किया है तथा हित वाले ब्रह्मसूत्र में पदों में भी ये ज्ञान निश्चय किया है। पंच महाभूत, अहंकार, बुद्धि, अव्यक्त प्रकृति, दसों इंद्रियों, अपने मन का संयम, इंद्रियों को विषय से विरुक्त, अन्य भक्ति करना, एकांत में रहना, जन समूल रहने के गुण का प्रकाश है, पर उनके कोई इंद्रियां नहीं है, जिसको किसी से आसक्ति नहीं है, पर जो सबका आधार है, जो स्वयं निर्गुण होने पर भी गुणों का भोगा है, जो पालन, नाश और उत्पन्न करने वाला वही ज्ञेय है, सबके हृदय में वास करता है। इस प्रकार क्षेत्र ज्ञान और के योग्य होता है। प्रकृति तथा पुरुष दोनों ही अनादि हैं। विकारों और गुणों की उत्पत्ति प्रकृति से हुई है। कार्य तथा कारण को प्रकृति उत्पन्न करती है। पुरुष तो सुख व दुखों को भोगता है। प्रकृति में पुरुष रहता है, प्रकृति के गुणों का उपयोग करता है, तदनुसार उत्तम एवं अधम योगिनियों में जन्म गति प्राप्त करता है। जो यह देखता है कि वह भिन्न भिन्न पा लेते हैं। श्रीमद् भागवत गीता जी का तेरहवां अध्याय संपूर्ण हुआ। राधे राधे, जय श्री कृष्णा।